बच्चों इस क्वेश्चन का तो क्या ही कहना, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है, इससे बेहतर क्वेश्चन आपको मिल नहीं सकता। ये क्वेश्चन जो है लास्ट टाइम जो पूछा गया था, जितना मुझे ध्यान है अभी, तो वो आरआरबी 2000, आरआरबी का जो सीबीटी 2 था उसमें 2019 में जो पेपर हुआ था सीबीटी 2 का अगस्त महीने में 29 अगस्त को, 29 अगस्त को जो ये पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है और बहुत ही क्या ही तो बोले लाजवाब ही क्वेश्चन है बच्चों। देखते हैं कैसे ये क्वेश्चन को डील करें, चलिए देखते हैं, शुरू करते हैं इसको। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले। Three forces acting on a rigid body, भाई तीन फोर्सेस आपके पास है किसी रिजिड बॉडी पे, three forces acting on a rigid body are represented in, are represented in magnitude, direction and line of action, are represented in magnitude, direction and line of action by the three sides of a triangle, by the three sides of a triangle taken in order. Clear है? The forces are equivalent to a couple whose moment is, the forces are equivalent to a couple whose moments equal to, भाई फोर्सेस जो है इक्विवेलेंट होंगे उस कपल के जिसका मोमेंट कितना होगा इनमें से। आपके पास ऑप्शन है area of the triangle, twice the area of the triangle, half the area of the triangle and none of this. बहुत ही क्या ही तो बोले, जबरदस्त। चलो देखते हैं कैसा होगा, ध्यान से देखना। सपोज मैं बात करता हूं, देखो इसकी ज़्यादा लैंग्वेज पे हमें जाने की जरूरत ही नहीं है। सबसे पहली बात है कि इसकी ज़्यादा लैंग्वेज पे जाने की जरूरत नहीं है, वो मैं बताऊंगा किस तरह से इसको आगे डील किया जाता है। सबसे पहले इसका कंसेप्ट समझिए कि भैया जो AREA OF TRIANGLE जो ये लिख रहा है इसका क्या मतलब है, मोमेंट का, मोमेंट का AREA OF TRIANGLE से क्या रिलेशन है, सबसे पहले इसको समझते हैं। तो देखिए सपोज मैंने कहा ट्राइंगल की ये कोई साइड है, ठीक है, this is the side of triangle, ठीक है। हमने कहा कि ये ट्राइंगल की कोई आपकी साइड है, कोई भुजा है ट्राइंगल की, ठीक है, सही से बना देते हैं इसको। चलिए हमने कहा कि भैया ये कोई ट्राइंगल की कोई साइड है, ठीक है, इसको मैंने नाम दिया this is a, ठीक है, this is B, A and B, clear. उसके बाद मैंने बोला यहां पे एक पॉइंट है, दिस इज ए पॉइंट, इसको मैंने नाम दिया बच्चों ओ, ठीक है। हमने क्या किया, इस पॉइंट के अबाउट हमें क्या करना है, सबसे पहले हमने ए बी कोई ट्राइंगल की क्या है, एक साइड है, और हमने बोला कि वहां पे जो फोर्स है एक पी फोर्स यहाँ पे लग रहा है, पी फोर्स जिसकी डायरेक्शन इस, इस तरह से है, और इसका जो मैग्नीट्यूड है वो क्या है, ए बी जो जो साइड है उसके बराबर है। मतलब कि इसको स्केलिंग के हिसाब से हमने क्या हुआ है कि ट्राइंगल की जो साइड है वो मैग्नीट्यूड बता रही है किसका, फोर्स जो पी यहाँ पे लग रहा है, ठीक है, क्लियर है, क्योंकि यहाँ पे लगा है in magnitude and direction and line of action, clear है। चलिए अब हम बात करते हैं कि P ये फोर्स है, ठीक है, जो कि ए बी लाइन जो साइड है वो इसको रिप्रेजेंट कर रही है। और मैंने कहा कि O एक पॉइंट है, ठीक है, और इस पॉइंट के अबाउट मुझे इसका मोमेंट निकालना है। अगर मुझे मोमेंट निकालना है इस पॉइंट के अबाउट तो मैं क्या करूंगा, इसका मैं यहाँ इस पॉइंट से मैं क्या करूंगा बच्चों, एक परपेंडिकुलर खींचूंगा इस ए बी साइड पे, ए बी जो भुजा है इस पे एक परपेंडिकुलर खींचूंगा। क्लियर है? जब मैंने परपेंडिकुलर खींच दिया, अब मैं बोलूं कि मोमेंट क्या है भाई, moment, what is the moment, moment क्या होगा बच्चों, मोमेंट इसका होगा ए बी, या हम लिखें पी जो फोर्स है इनटू ये जो डिस्टेंस है ओ, इस पॉइंट को मैं सी पॉइंट बोल देता हूं, ठीक है, दिस पॉइंट इज सी, इस पी को यहां से हटा के कुछ और दूसरे पेन से को रिप्रेजेंट करते हैं ताकि क्लियरिटी रहे आपके पास भी, ठीक है। चलिए पेन चेंज कर देते हैं यहाँ पे इसके लिए, ठीक है। Suppose this is the direction of the force, ठीक है, और P is the magnitude of the force. Obvious है P is equal to A B, क्योंकि क्या है आपने लिखा हुआ है कि फोर्सेस जो है represented in magnitude, direction and line of action by the sides of the triangle, ठीक है। तो P आपका ये है, तो अगर P आपका फोर्स है, ठीक है, और इस पॉइंट के अबाउट मुझे मोमेंट निकालना है तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है OC, आ गया आपका P into OC। आप जानते हैं कि P की वैल्यू किसके बराबर है, AB के बराबर है, इंटू OC, ये आपका हो गया मोमेंट, ठीक है, ये आपका हो गया मोमेंट। चलिए मोमेंट आपका निकल गया। अब इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात क्या है, अब मैंने कहा, मैंने कहा कि भैया क्या करो कि इसकी इनको मिला दो, क्या कर दो, ए को, ए को ओ से मिला दो, सही हो गया, वेट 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 वेट, मैंने कहा कि ए को ओ से मिला दो, ठीक है। अब इसको रफ कर देते हैं, अब सही हो गए, ठीक है। अब हमने क्या कहा कि हमने कहा कि ए को ओ से मिला दो, हमने क्या कहा यहाँ से इसको मिला दिया, ठीक है, और बी को भी मिला दो भाई, मिला दिया हमने। अब ये क्या बन गया बेटा, एक ट्राइंगल है। अगर मैं इस ट्राइंगल की बात करूं तो इस ट्राइंगल का बेस ए बी है, ठीक है, और हाइट कितनी है इसकी, ओ सी, क्लियर है। अगर मैं एरिया निकालूं, इसको मैं मिटा देता हूं यहां से। अब अगर मैं इसका एरिया निकालूं बच्चों, ध्यान से देखना, अगर मैं इसका एरिया निकालूं, AREA OF TRIANGLE अगर एरिया निकालूं तो एरिया क्या होता है, हाफ into base. Base क्या है बच्चों? A B, A B is the base, A B is the base of the triangle. ये आ जाएगा आपका ए बी इंटू हाइट क्या है, हाइट आपकी ओ सी, क्या है, ओ सी। क्लियर है? ये आपका आ चुका है। लेकिन आप जानते हैं, आप जानते हैं भली भांति, आप क्या करते हैं भली भांति बहुत ही बढ़िया अच्छे तरीके से जानते हैं कि A B into O C क्या है आपका, दिस इज मोमेंट। क्या है, दिस इज मोमेंट, मोमेंट है। अगर A B into O C moment है, इसका मतलब है this particular thing is moment. Clear है, मोमेंट है। यहां से हम क्या लिख सकते हैं कि जो ट्राइंगल का एरिया है, ठीक है, AREA OF TRIANGLE क्या आ जाएगा आपका, one by two times moment आएगा, आएगा। क्लियर है? मोमेंट आ गया तो यहां से अगर मैं मोमेंट निकालूं वो आ जाएगा आपका two times AREA OF TRIANGLE। Clear है? तो मोमेंट आपका आ गया बच्चों two times AREA OF TRIANGLE। मतलब कि अगर एक ऐसा ट्राइंगल आपके पास है जिसकी कोई साइड, जिसकी क्या है, जिसकी साइड जो है क्या कर रही है, जैसे ये बेस है यहाँ पे, अगर इसका बेस किसी फोर्स को डिनोट कर रहा है in terms of magnitude, direction and line of action, तो उसके जो वर्टेक्स के अबाउट अगर मोमेंट निकालेंगे that will be the twice of the area of the triangle. Clear है? तो वो ट्राइंगल के एरिया के दो गुने के बराबर होगा। वही चीज उसने पूछी है कि the forces are equivalent to a couple, couple मतलब the forces are equivalent to a couple whose moment is equal to, तो जिसका मोमेंट क्या है बेटा, मतलब अल्टीमेटली वो ये पूछ रहा है कि फोर्स का जो मोमेंट है वो किस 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 के बराबर, इन ऑप्शंस में से किसके बराबर होगा। तो आपने यहाँ पे निकाला कि जो मोमेंट, ये मोमेंट किसका है, ये फोर्स पी है, इस फोर्स का मोमेंट, जो फोर्स पी क्या है आपका ट्रायंगल का जो ए पी जो साइड वो आपकी रिप्रेजेंट कर रही है फोर्स पी को in terms of magnitude, direction and line of action. Clear है? तो इस पी फोर्स का अगर मोमेंट आप निकालेंगे इस वर्टेक्स के अबाउट, क्योंकि दिस इज द वर्टेक्स, अगर ये बेस है तो ये वर्टेक्स है ट्रायंगल का, इस फोर्स का अगर मोमेंट आप निकालेंगे तो twice of, twice of area of, twice of AREA OF TRIANGLE आपका निकल के आ जाएगा। इसका मतलब the forces are equivalent to a couple whose moment is equal to twice the AREA OF TRIANGLE, triangle के एरिया के दो गुने के बराबर होगा। तो बच्चों मैं आशा करता हूं आपको ये बिल्कुल पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। जब भी आपके पास एग्जाम में आएगा आप बिल्कुल कॉन्फिडेंटली टिक कर पाएंगे, आपको ये नया नहीं लगेगा, ठीक है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, ये कंसेप्ट आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो में कमेंट करें, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching this video. हम इसी तरह के और वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे और आपके कंसेप्ट सारे क्लियर करते रहेंगे। Thank you so much.